जय हिंद दोस्तों, U P triple S C PET के विजेता बैच में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, हम लोग आयोग द्वारा विभिन्न परीक्षाओं में जो भी विज्ञान के प्रश्न पूछे गए थे उनको हल कर रहे हैं और इस क्रम में आज का वीडियो छठा वीडियो, इससे पहले पांच वीडियो हो चुके हैं। यदि आपने उनको नहीं देखा है तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि आप चैनल के प्लेलिस्ट में जाइए, आपको वे वीडियो वहाँ मिल जाएंगे, आप उनको ज़रूर देखिए, क्योंकि ये सभी प्रश्न जो हैं आपके आने वाले पेट एग्जाम के लिए बहुत ही ज़्यादा उपयोगी हैं। तो इससे निवेदन है कि आप उनको जरूर देखें। चलिए आज के प्रश्नों को हम लोग शुरू करते हैं। हमारा पहला प्रश्न है कि कृत्रिम सिल्क के रूप में कौन सा सिंथेटिक फाइबर जाना जाता है। ठीक है, कृत्रिम सिल्क के रूप में जो हमारा जाना जाता है वो हमारा है रेयान। ठीक है, कृत्रिम सिल्क ये क्या होता है, इसे हम बनाते हैं किससे, जो हमारा लकड़ी होता है, ठीक है, लकड़ी की लुगदी होती है, उसी में केमिकल डाल के हम रेयान को बनाते हैं। यह सिल्क जैसा ही होता है। ठीक है, इससे हम गालीचे, ठीक है, कपड़े और ऐसे सिल्क जहाँ पे उपयोग होता है, ठीक है, ऐसे सभी प्रकार के कपड़ों को बनाने में हम इसकी मदद लेते हैं। ठीक है, अगर पूछा जाए कि ऐसा कौन सा फाइबर है जो पूर्णतः सिंथेटिक है, ठीक है, पूर्णतः सिंथेटिक की बात करें तो नायलॉन हो जाएगा, क्योंकि इसे हमने कोयले से बनाया है, जबकि इसको हमने लुगदी से बनाया। ठीक है, इसमें हमने पेड़ पौधों का उपयोग किया है, लेकिन ये पूर्णतः सिंथेटिक है, इसको इसमें हमने नायलॉन बनाने के लिए हमने कोयला कोयले का उपयोग किया था। ठीक, सूत के लिए हम कॉटन का उपयोग कर लेते हैं। ठीक है, तो सूत वही जो कॉटन रुई के द्वारा हम सूत बनाते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि कांच का कौन सा प्रकार उष्मा प्रतिरोधी है। ठीक है, उष्मा प्रतिरोधी पूछ रहा है कि ऐसा कौन सा कांच है जो जिससे पार होकर उष्मा नहीं जा पाती, तो ये पायरेक्स कांच है जो बहुत ही मजबूत, और दूसरी बात यह कि इससे होके उष्मा इस पार से उस पार नहीं जाती। ठीक है, तो हमारा हो जाएगा पायरेक्स कांच। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि आधुनिक परमाणु सिद्धांत तैयार किया गया था किसके द्वारा, तो जो आधुनिक परमाणु सिद्धांत है उसे डाल्टन ने दिया था। ठीक है, आधुनिक परमाणु सिद्धांत जो है इसको डाल्टन ने दिया था। डाल्टन द्वारा आधुनिक परमाणु सिद्धांत दिया गया था। उन्होंने बताया था कि जो परमाणु होते हैं सूक्ष्मतम कण होते हैं, ये रासायनिक क्रिया में भाग लेते हैं, लेकिन ये ये उनकी आपस ये टूटते नहीं। ठीक है, ये इनका स्वतः विखंडन नहीं होता है, लेकिन ये रासायनिक क्रिया में भाग लेते हैं। ये सब काम बताया था जॉन डाल्टन ने। अगर हम रदरफोर्ड की बात करें तो इन्होंने प्रोटॉन की खोज की थी। मेंडलीव ने मेंडलीव सारणी दी थी, आवर्त सारणी जो हम लोग पढ़ते हैं। ठीक है, तो इस प्रकार हो गया। तो हमारे प्रश्न का उत्तर हो गया जॉन डाल्टन। ठीक है, अगला प्रश्न हमारा हो गया कि सीसा पेंसिल में प्रयुक्त तत्व है। जो सीसा पेंसिल मतलब जो हमारी पेंसिल होती है, सीसा पेंसिल क्या, जो हमारी नॉर्मल पेंसिल होती है जिससे हम लिखते पढ़ते हैं, तो उसमें कौन सा तत्व प्रयुक्त होता है ये पूछ रहा है। तो इसमें कार्बन प्रयुक्त होता है। ठीक है, इसमें हमारा कार्बन प्रयुक्त होता है, इसी को कहा जाता है ग्रेफाइट। ठीक है, ग्रेफाइट सीसा पेंसिल को ही कहा जाता है ग्रेफाइट, या उष्मा का ये उष्मा का उष्मा क्या है, ये विद्युत का अच्छा चालक होता है, ठीक है। ये एक अधातु है लेकिन यह विद्युत का अच्छा चालक होता है। यदि ग्रेफाइट को हम बहुत अधिक उच्च ताप पर गर्म करें और उसमें उत्प्रेरक मिला दें तो ये हीरे में परिवर्तित हो जाता है, ये भी आप जान लीजिए। और इसे स्नेहक की तरह मशीनों में भी प्रयोग किया था, मंदक के रूप में प्रयोग किया था ग्रेफाइट का। तो जो पेंसिल हम लिखते हैं, सीसा पेंसिल कहा जाता है, उसमें सीसा बिल्कुल नहीं होता, वो ग्रेफाइट होता है जो कार्बन का ही एक अपरूप है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि कैल्शियम सल्फेट, ठीक है, कैल्शियम सल्फेट अगर उसमें जल निकाल दें किस रूप में जाना जाता है, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट से अगर जल निकाल दे तो ये जाना जाता है जिप्सम के रूप में, ठीक है। कैल्शियम सल्फेट का हमारा फार्मूला क्या होता है, ये होता है C U S O four, calcium sulphate C A, ठीक है। सी यू कर देंगे तो हमारा हो जाएगा नीला थोथा copper sulphate, C A S O four, ठीक है, इंटू एच टू ओ, ठीक है। सी एस ओ फोर जो होता है हमारा होता है क्या होता है, जिप्सम होता है, ठीक है। अगर यही हम C U S O four तो कॉपर सल्फेट करते हैं, C U S O four, तो ये हो जाएगा हमारा नीला थोथा या कॉपर सल्फेट हो जाता है, ठीक है। तो कैल्शियम सल्फेट से अगर हम जल निकाल दें तो ये हमारा जिप्सम में निर्जलीकरण करते हैं तो हमारा जिप्सम जिप्सम में ये क्या होता है, कन्वर्ट हो जाता है। फिटकरी जो होता है इसे पोटास पोटा, पोटास एलम कहा जाता है। फिटकरी ये क्या होता है, ये घाव को साफ करने में, ठीक है, कटे जहाँ कट जाता है वहाँ पर खून को रोकने में या गंदे जल को साफ करने में इसका उपयोग किया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि नींबू में कौन सा एसिड पाया जाता है। तो नींबू में जो हमारा पाया जाता है ये हमारा सिट्रिक एसिड पाया जाता है, ठीक है। सिट्रिक एसिड हमारा नींबू में पाया जाता है, सिट्रिक एसिड नींबू में पाया जाता है, टार्टरिक एसिड इमली में पाया जाता है, फार्मिक एसिड चींटी में पाया जाता है और लैक्टिक एसिड हमारा दूध में पाया जाता है, ठीक है। लैक्टिक एसिड जो हमारे खट्टे दूध होते हैं उसमें लैक्टिक एसिड पाया जाता है। फार्मिक एसिड हमने बताया चींटी में, सिट्रिक एसिड नींबू में और टार्टरिक एसिड इमली में पाया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि कृत्रिम वर्षा में प्रयुक्त किया जाता है। तो कृत्रिम वर्षा कराने के लिए हम लोग सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग करते हैं, ठीक है। सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग हम लोग कृत्रिम वर्षा कराने के लिए करते हैं, ठीक है। और सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग हम लोग करते हैं जब ओंठ डालने जाते हैं तो नाखून पे जो पॉलिश लगाई जाती है वो सिल्वर सिल्वर नाइट्रेट होता है। सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग हम लोग करते हैं कहाँ, फोटोग्राफी में, ठीक है। तो इन तीनों को याद रखिए, तीनों से प्रश्न पूछे गए हैं, ठीक है। सिल्वर आयोडाइड का प्रयोग कृत्रिम वर्षा कराने में, सिल्वर ब्रोमाइड का प्रयोग हम लोग कर लेते हैं कहाँ पे, फोटोग्राफी में, और सिल्वर नाइट्रेट का प्रयोग हम लोग कर लेते हैं कहाँ पे, जहाँ पे ओंठ डालते समय जो हमारे नाखून पे पॉलिश लगाई जाती है तो सिल्वर नाइट्रेट ही होती है, ठीक है। अगला प्रश्न हमारा है कि एस्प्रिन क्या है, ठीक है। एस्प्रिन क्या होता है, जब हमारे हार्ट अटैक आता है, जब हमारा खून गाढ़ा हो जाता है तो खून को पतला करने के लिए क्या दिया जाता है, एस्प्रिन दी जाती है, ठीक है। खून को पतला करने के लिए हमें एस्प्रिन दी जाती है। तो ये होता है एसिटिल सेलिसिलिक एसिड, ठीक है। एस्प्रिन जो होती है हमारी होती है एसिटिल सेलिसिलिक एसिड, ठीक है। एस्प्रिन का जो रासायनिक नाम है वो है एसिटिल सेलिसिलिक एसिड, इसे खून को पतला करने के लिए दिया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि किस अंग के भीतर पित्ताशय स्थित होता है? जो हमारा पित्ताशय होता है जिसे जिसे हम कहते हैं गाल ब्लैडर, ठीक है, गाल ब्लैडर जो होता है ये कहाँ होता है? जो हमारी यकृत है, यकृत जो है हमारी सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है, इसको मैंने कई बार चर्चा की, सबसे बड़ी ग्रंथि हमारी यकृत है, डेढ़ से दो किलो के बीच होता है। यहाँ से क्या होता है, पित्त रस का स्रावण होता है। यकृत जो करता है ये पित्त रस का स्रावण करता है, लेकिन स्टोर अपने अंदर नहीं करता। इससे भेज देता कहाँ पे, पित्ताशय में भेज देता। पित्ताशय क्या होता है, यकृत से लगा हुआ छोटा सा थैला होता है, छोटी सी थैली कहें, थैला नहीं थैली कहें, तो उसमें जाके स्टोर होता है। यह यकृत पे ही पित्ताशय लगा होता है। अगर बात करें थायराइड ग्रंथ की, ये सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि है, ठीक है। जब यही थायराइड ग्रंथ फूल जाती है तो हमें घेघा रोग हो जाता है, ठीक है, ये आयोडीन की कमी से फूलती है। और जो पीयूष ग्रंथि होती है ये सबसे छोटी ग्रंथि होती है, ये भी अंतःस्रावी ग्रंथि, इसे मास्टर ग्रंथि भी कहा जाता है, ठीक है। बहुत से हार्मोन का सिक्रीशन करता है। अग्नाशय जो है सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है, ठीक है, सबसे बड़ी मिश्रित ग्रंथि है। अगला प्रश्न देखें हम, और अग्नाशय से सभी प्रकार के पाचक रसों का स्रावण होता है। मानव शरीर में रक्त संचार कैसे होता है की खोज करने वाले वैज्ञानिक नाम है, ये हमारे हैं विलियम हार्वे, ठीक है। विलियम हार्वे ने यह खोज की कि जो रक्त है हमारे शरीर में कैसे चलता है। इससे पहले ये माना जाता है रक्त हमारे शरीर में दोलन करता है, ठीक है, ऐसे आगे पीछे आगे पीछे आगे पीछे ऐसे दोलन करता रहता है। लेकिन विलियम हार्वे ने कहा नहीं, इसका एक पूरा परिसंचरण तंत्र है, ये पूरे घूमता है पूरे शरीर में, दोलन नहीं करता, ठीक है। बाकी अगर रॉबर्ट एडवर्ड जेनर की बात करें, उन्होंने चेचक के टीके की खोज की थी एडवर्ड जेनर ने। रॉबर्ट हुक ने सेल की खोज की थी, लेकिन सेल में जो केंद्रक होता है उसकी खोज किसने की थी, रॉबर्ट ब्राउन ने, ठीक है। केंद्रक के आधार पर दो प्रकार के सेल पाए जाते हैं, एक प्रोकैरियोटिक एक यूकैरियोटिक। जो प्रोकैरियोटिक सेल होते हैं उनमें जो केंद्रक होता है वो स्पष्ट नहीं होता है, लेकिन जो यूकैरियोटिक होते हैं उसमें केंद्रक स्पष्ट रूप से पाया जाता है। अगला प्रश्न हमारा है कि निकट दृष्टि दोष वाले लोगों के द्वारा प्रयुक्त लेंस है, जो निकट दृष्टि दोष दोष जिसमें होता है वे अवतल लेंस का प्रयोग करते हैं, ठीक है। निकट निकट दृष्टि दोष वाले लोग अवतल लेंस या के कॉनकेव लेंस का प्रयोग करते हैं। दूर दृष्टि दोष जिसको हो जाता है वो उत्तल लेंस कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग करता है, ठीक है, वो कॉन्वेक्स लेंस का प्रयोग करता है। और निकट वाले अवतल लेंस, ठीक है, कॉनकेव लेंस का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न है, पारितंत्र के दो मूल घटक हैं, ठीक है। पारितंत्र के दो मूल घटक हैं, एक, एक जैविक घटक एक अजैविक घटक, मतलब एक बायोटिक एक अबायोटिक, ठीक है। बायोटिक में हमारे आ जाते हैं, अगर बायोटिक की बात करें हम तो बायोटिक में बायोटिक में हमारे सभी पेड़ पौधे और जीव जंतु, ठीक है, पेड़ पौधे जीव जंतु सभी बायोटिक, मतलब जिसके अंदर जान है, जो शोषण करते हैं, प्रजनन करते हैं, ठीक है, अपनी संख्या बढ़ाते हैं, सबके सब क्या बायोटिक है।
बाकी जो हमारे जल हो गया, वायु हो गया, ठीक है, तापमान हो गया, पत्थर हो गया, ये सब क्या एबायोटिक। तो बायोटिक और एबायोटिक मिलके क्या करते हैं, ये मिलके हमारा पारितंत्र का निर्माण करते हैं। दोस्तों यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ आपसे निवेदन है कि वीडियो को आप लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों में शेयर कीजिएगा। यदि अभी आप तक अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को आप सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी दबा दीजिएगा। अगला प्रश्न हम लोग देखते हैं कि बुखार में शरीर के तापमान को नीचे लाने के लिए कौन सी औषध दी जाती है। अगर आपको बुखार चढ़ गया तो आपको कौन सी औषध दी जाएगी, तो एंटीपायरेटिक, ठीक है, पाय, पाय, पायरेटिक मतलब होता है अग्नि, ठीक है। तो जहाँ तापमान अधिक अधिक होता है उसको कम करने के लिए एंटीपायरेटिक टेबलेट आपको दी जाती है, ठीक है, एंटीपायरेटिक्स टेबलेट आपको दी जाती है। एंटीबायोटिक वहाँ दी जाती है जहाँ बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो जाता है, ठीक है, एंटीबायोटिक दी जाती है उस बैक्टीरिया को हटाने के लिए। नार्को नार्कोटिक्स और सेडेविक्स ये पता नहीं क्या है, ठीक है। बाकी एंटीपायरेटिक्स जो दी जाती है तापमान को कम करने के लिए दी जाती है। अगला प्रश्न है कि ट्रेकोमा द्वारा कौन सा अंग प्रभावित होता है। ट्रेकोमा के द्वारा जो हमारा आंखें प्रभावित होती है, ठीक है, ट्रेकोमा के द्वारा हमारी आंखें प्रभावित होती है। जब आपकी आ, मतलब इससे क्या होती है, हमारे आंखों आंखें लाल हो जाती है, ठीक है। यकृत जो होती है इसके बारे में हमने बताया कि सबसे बड़ी ग्रंथि है, ठीक है, और ये सबसे बड़ी, और इसका जो आकार होता है ये दो लोब में बटा होता है और डेढ़ से दो किलो का होता है, ठीक है। और कल हमने बात की थी मेनिंजाइटिस की, तो उसकी वजह से मस्तिष्क प्रभावित होता है। यदि आपको आ, आ, फेफड़े जो होती हैं, आ, हम देखते हैं जब छोटे बच्चे होते हैं तो उनमें निमोनिया नामक रोग होता है। उसमें क्या होता है, हमारे जो फेफड़े होते हैं उनकी एल्वियोलाई होती है, उसमें पानी भर जाता है, तो उसमें फेफड़े प्रभावित होते हैं। जितनी भी सांस वाली बीमारी होती है उसमें सभी हमारे फेफड़े प्रभावित हो जाते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि स्टील को जंग रोधी बनाने के लिए इसमें कौन सी धातु मिलाई जाती है। उसमें हम लोग क्रोमियम मिला देते हैं पंद्रह परसेंट, ठीक है। क्रोमियम को पंद्रह परसेंट मिलाने के बाद ये क्या होता है, हमारा स्टील स्टील जो होती है जंग रोधी हो जाती है, ठीक है। क्रोमियम मिलाने के बाद पंद्रह परसेंट स्टील जंग रोधी हो जाती है और हार्ड भी हो जाती है, ठीक है। तो क्या मिलाते हैं हम लोग, क्रोमियम मिलाते हैं। अगला प्रश्न हमारा है कि दूध की घनता मापने के लिए, मतलब कितना शुद्ध है, दूध की शुद्धता मापने के लिए कौन सा उपकरण प्रयोग किया जाता है, तो उसके लिए हम प्रयोग करते हैं लैक्टोमीटर, ठीक है। इसके लिए हम लोग प्रयोग करते हैं लैक्टोमीटर। लैक्टोमीटर के द्वारा हम दूध की शुद्धता मापते हैं। और हाइड्रोमीटर, हाइड्रोमीटर के द्वारा हम, ये जो दूसरा है हाइड्रोमीटर, द्रवों की आपेक्षिक घनत्व, ठीक है, कोई भी अगर द्रव है उसका आपेक्षिक घनत्व कितना है ये मापने के लिए हम हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं। बैरोमीटर से हम वायु वायुमंडलीय जो दबाव होता है उसको मापते हैं। और हाइग्रोमीटर, यहाँ ड्रा था यहाँ ग्रा है, ठीक है, हाइग्रोमीटर वायुमंडलीय आर्द्रता, यदि वायुमंडलीय आर्द्रता मापनी है तो हाइग्रोमीटर।
वायुमंडलीय दबाव मापना है तो बैरोमीटर, और यदि कोई द्रव है उसकी सापेक्षिक घनत्व मापना है तो हमें हाइड्रोमीटर का प्रयोग करते हैं, ठीक है। और दूध की घनता मापने, दूध की शुद्धता मापने के लिए हम लैक्टोमीटर का प्रयोग करते हैं। अगला प्रश्न देखते हैं कि वायु का लगभग कितना भाग ऑक्सीजन होता है। तो सबसे पहले हम ये जानते हैं कि कितना होता है ऑक्सीजन, लगभग इक्कीस परसेंट होता है, ठीक है। इक्कीस परसेंट जो होता है वह कुल का एक बटा पाँच भाग होता है, ठीक है, एक बटा पाँच भाग होता है। क्योंकि यदि हम देखें सौ को भाग दें बीस से, अगर बीस से अगर भाग देते हैं ये पाँच बार जाएगा, तो कहने मतलब एक भाग क्या होगा, ऑक्सीजन होगा, बाकी पाँच भाग कुछ और होंगे। तो बीस पाँच भाग में से एक भाग हमारा क्या होगा, ऑक्सीजन होगा। तो वायु में लगभग कितना भाग ऑक्सीजन होता है, इक्कीस परसेंट के आसपास होता है। अगर भाग में देखें एक बटा पाँच भाग हमारा क्या होता है, ऑक्सीजन होता है। तो हमारा पहला ऑप्शन सही हो जाएगा। अगला प्रश्न है कि पक्षियों का अध्ययन कहलाता है, जो पक्षियों का अध्ययन होता है वो कहलाता है हमारा आर्निथोलॉजी, ठीक है। पक्षियों का अध्ययन आर्निथोलॉजी। मछलियों का अध्ययन जो होता है इक्थियोलॉजी कहलाता है, ठीक है। पक्षियों का आर्निथोलॉजी, मछलियों का इक्थियोलॉजी, ठीक है। कीटों का जो होता है एंटोमोलॉजी, और पेड़ पौधों का डेंड्रोलॉजी के अंतर्गत हम लोग अध्ययन करते हैं, ठीक है। डेंड्रोलॉजी पेड़ पौधों का अध्ययन होता है, एंटोमोलॉजी कीटों का अध्ययन होता है, ठीक है। आर्निथोलॉजी पक्षियों का, इक्थियोलॉजी मछलियों का अध्ययन होता है। अगला प्रश्न देखते हैं कि सामान्य मनुष्य में रक्त के सौ क्यूबिक सेंटीमीटर में हीमोग्लोबिन की मात्रा कितनी होती है। पूछ रहा है कि मतलब यदि सौ क्यूबिक सेंटीमीटर आपके पास रक्त है तो उसमें कि आपके पास कितना हीमोग्लोबिन होगा, तो चौदह से पंद्रह दशमलव छः ग्राम के आसपास आपका हीमोग्लोबिन अच्छा हो होना चाहिए, ठीक है, तभी आप स्वस्थ माने जाएंगे, ठीक है। यदि इससे कम होता है तो आप एनीमिक की श्रृंखला में आ जाएंगे, ठीक है। तो चौदह से पंद्रह दशमलव छः ग्राम होना चाहिए, ठीक है। आप ब्लड डोनेट करने जाते हैं तो आपसे पूछ चेक किया जाता है, यदि आपका हीमोग्लोबिन तेरह से नीचे तो आपको ब्लड डोनेट नहीं करने दिया जाता है, ठीक है। अगला प्रश्न है कि मानव शरीर में सबसे बड़ी अस्थि है, ठीक है। सबसे बड़ी अस्थि मानव की है जो जांघ की अस्थि है उसे कहा जाता है फीमर। सबसे छोटी कान की अस्थि होती है जिसे कहा जाता है स्टेप्स, ठीक है। सबसे छोटी अस्थि कौन है, स्टेप्स। सबसे बड़ी कौन है, फीमर है, ठीक है। अच्छा, ह्यूमरस कहाँ पाया जाता है, ठीक है, जो हमारा ये कंधा होता है, कंधे से लेकर इधर कोहनी तक अगर आए तो जो लंबा वाला है हिस्सा यहाँ पाया जाता है हमारा ह्यूमरस, ठीक है, ह्यूमरस पाया जाता है। ये भी लंबी अस्थि होती है, लेकिन फीमर सबसे लंबी अस्थि होती है, ठीक है, फीमर सबसे लंबी अस्थि होती है और स्टेप्स सबसे छोटी है। अगला प्रश्न देखते हैं कि भोजन को चबाने वाले दांत कौन से प्रकार के होते हैं। तो जितने भी मोलर हैं, ठीक है, मोलर है, प्री मोलर हैं, ठीक है, ये सब के सब दांत क्या होते हैं, भोजन को चबाने में हमारी मदद करते हैं। मोलर, प्री मोलर दांत क्या होती है, भोजन चबाने में मदद करती हैं। अगर हम इंसीजर और कैनाइन में देखें, इंसीजर जो होता है वो भोजन को काटने में, जो हमारे आगे वाले दांत है ना चार दिख रहे हैं आपको, ये क्या करते हैं, भोजन को काटने का काम करते हैं, ये इंसीजर है। कैनाइन चीरने फाड़ने का जो एक सिंगल दांत है जिससे हम तार वार छीलते हैं तो हमारा क्या होता है, कैनाइन होता है, ठीक है, हम तार कैनाइन पर रख के छील लेते हैं। तो इसका हो जाएगा हमारा मोलर।
मिल्क टीथ जो है तो बीस बीस होते हैं मिल्क टीथ, ये आठ वर्ष की उम्र तक आते आते सब गिर जाते हैं, ठीक है, इन्हें मिल्क टीथ कहा जाता है। अगर हम डेंटल फार्मूला देखें तो इक्कीस तेईस होता है वयस्क में, इक्कीस तेईस, ठीक है। इंसीजर, कैनाइन, प्रीमोलर, मोलर, ठीक है। इंसीजर हो गया, कैनाइन हो गया, प्रीमोलर हो गया, हमारा ये मोलर हो गया, ठीक है। अगर हम देखें बच्चों में क्या होता है तो इक्कीस जीरो दो, ठीक है, उनमें प्रीमोलर बिल्कुल निकला नहीं होता, ठीक है, प्रीमोलर नहीं निकला होता है बच्चों में, ठीक है, जो मिल्क टीथ होता है उसमें प्रीमोलर नहीं निकलता। अगला प्रश्न देखते हैं कि निम्नलिखित में से कौन सी धातु मानव ने सर्वप्रथम प्रयुक्त की थी? तो सबसे पहले मानव ने प्रयुक्त की थी तांबा, ठीक है, सबसे पहले तांबा मानव ने प्रयुक्त किया था, ठीक है। फिर तांबा के बाद फिर उन्होंने कांसा बनाया, लोहे का उपयोग उन्होंने बाद में एक हज़ार ईसा पूर्व के आसपास लोहे का प्रयोग किया, जब हमारा उत्तर वैदिक काल शुरू होता है, ठीक है, तो तब लोहे का प्रयोग शुरू हुआ था। बाकी सोने का उपयोग इससे पहले से लोग जानते थे, ठीक है। जितने भी मुक्त धातु के थे, ठीक है, जिनको शुद्ध नहीं करना पड़ता था उनको वो लोग पहले से जान गए थे। सोना भी क्या है, मुक्त धातु है, ठीक है, धारवाड़ चट्टानों में पाया जाता है। अगला प्रश्न हम देखते हैं कि सूर्य छतरी के लिए उत्तम, मतलब जो ऐसी छतरी जिनको आप सूर्य धूप में लेके जाना चाहते हैं तो उत्तम रंग क्या होगा, तो उस छतरी का ऊपर का भाग सफ़ेद होना चाहिए, ठीक है, उस छतरी का ऊपर का भाग सफ़ेद होना चाहिए, नीचे का काला। फायदा क्या होगा, अगर ऊपर सफ़ेद है तो जितनी प्रकाश पड़ेंगे उनको ये परावर्तित कर देगा, मतलब छतरी गर्म नहीं होगी। और जो नीचे काला होगा तो हमारे शरीर से जितनी भी उष्मा निकलेगी उसको अवशोषित कर लेगा, तो नीचे भी हमें ठंडा महसूस होगा। तो ऊपर सफ़ेद नीचे काला, जो हमारी छतरी होगी तो ऊपर का रंग इसका सफ़ेद होना चाहिए, नीचे का रंग इसका काला होना चाहिए, ठीक है, तो अच्छी छतरी मानी जाएगी धूप के लिए। अगला प्रश्न देखते हैं कि एक ही समय दोनों तरफ कौन सा प्राणी देख सकता है? ऐसा कौन सा प्राणी है जो एक समय आगे भी देख ले पीछे भी देख ले? तो ये हमारा गिरगिट, गिरगिट ऐसा काम कर सकता है, वो अपना आंख ऐसे घुमा लेता है, ठीक है। गिरगिट क्या करता है, एक समय आगे भी देख सकता है पीछे भी देख सकता है, ठीक है। बाकी छिपकली, सर्प, कछुआ ये सब नहीं कर सकते। कछुआ बहुत दिनों तक जीवित रहता है, डेढ़ सौ साल के आसपास तक ये जीवित रहता है। अगला प्रश्न देखें कि मेगाबाइट, एक मेगाबाइट में कितने किलोबाइट होता है? तो एक मेगाबाइट में एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होता है, ठीक है, एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होता है। और अगर किलोबाइट से बाइट में अगर आए तो एक हज़ार चौबीस बाइट होता है एक किलोबाइट में, ठीक है। तो एक हज़ार चौबीस याद रखिएगा, एक मेगाबाइट में एक हज़ार चौबीस किलोबाइट होता है, ठीक है, और एक किलोबाइट में एक हज़ार चौबीस बाइट होता है, ठीक है। अगला प्रश्न देखते हैं कि अगला प्रश्न खत्म हो गया, ठीक है। आज के लिए बस इतने ही प्रश्न थे। यदि आपको वीडियो अच्छा लगा तो आपसे निवेदन है कि वीडियो को आप लाइक करिएगा, ठीक है, वीडियो को आप लाइक करिएगा, अपने दोस्तों में शेयर करिएगा, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, क्योंकि छोटा सा चैनल है। यदि आप इसी तरह प्यार देते रहेंगे तो धीरे धीरे हम भी ग्रो करेंगे, आपके लिए अच्छे से अच्छे वीडियो लाने की कोशिश करते रहेंगे। और आपसे निवेदन है कि यदि आपने वीरेश सर की पॉलिटी की वीडियो नहीं देखे हैं तो आप उसको ज़रूर देखिए, क्योंकि उन्होंने बहुत ही अच्छे तरीके से पॉलिटी पढ़ाई है, ठीक है। चलिए आज विदा लेते हैं। जय हिंद, जय भारत।